हेलो फ्रेंड्स, खबरी क्लब में आप कास्वागत है दोस्तों, Reliance Industries के चेर्मेन मुकेश अंबानी भारत के तो सबसे अमीर व्यक्ति हैं ही लेकिन अब वो दुनिया के 10 सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में भी शामिल हो गए है जहां एक तरफ इनके भाई अनेल अंबानी की संपत्ती में 65% की गिरावट आ गई है और कर्ज में डूबते जा रहे हैं, वहीं अब मुकेश अंबानी की संपत्ती 54 बिलियन डॉलर तक हो गई है दह हुरून रिसर्च रिपोर्ट ने हाल ही में साल 2019 की दुनिया के टॉप 10 अमीर लोगों की लिस्ट जारी की है और मुकेश अंबानी पहले भारतिय रहे जिनोंने इस लिस्ट में अपनी जगे बनाई है इस लिस्ट में अमेजोन कंपनी के प्रमुक जैफ बेजोस लगातार दूसरे साल शीर्ष पर रहे जैफ बेजोस की नेट वर्थ 147 बिलियन डॉलर आकी गई इनके बाद 96 बिलियन डॉलर की नेट वर्थ के साथ दूसरे स्थान पर रहे माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स जबकि 88 बिलियन डॉलर की संपत्ती के साथ बर्क शाहर हाथवे के चेयर्मेन वारन बफेट तीसरे और LVMH के बर्णार्ड अलनॉल्ट 86 बिलियन डॉलर की संपत्ती के साथ चोथे स्थान पर रहे इनके बाद पाचवे स्थान पर रहे फेस्बुक के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग जिनकी संपत्ती 80 बिलियन डॉलर आकी गई इनके बाद टेली क्योमिनिकेशन कंपनी अमेरिका मॉविल के चेयर्मेन स्लिम हेलू 66 बिलियन डॉलर की संपत्ती के साथ छटे स्थान पर और 56 बिलियन डॉलर की संपत्ती के साथ जारा कंपनी के मालिक अमान सियो और टेगा सातवे स्थान पर रहे इनके बाद Google के संस्थापक सर्जी ब्रेन 54 बिलियन डॉलर की संपत्ती के साथ दुनिया के आठवे सबसे अमीर व्यक्ती रहे जबकी 54 बिलियन डॉलर की संपत्ती के साथ ही भारत के Reliance Industries के चेर्मेन मुकेश अम्बानी नवे स्थान पर अपनी जगे बनाने में काम्याब रहे इस लिस्ट में दस्थान पर रहे Google के दूसरे संस्थापक लेरी पेज जिनकी कुल संपत्ती आकी गई 53 बिलियन डॉलर आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही रोचक वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब करते समय बैल आइकन जरूर दबाएं अगर आपका कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं धन्यवाद